Hello guys, welcome to our channel. और आज की वीडियो के अंदर दो बड़ी अपडेट्स डिस्कस करने वाला हूं। पहली जो अपडेट रहेगी वो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए है। दूसरी जो अपडेट रहेगी गाइस वो सब बच्चों के लिए है और बहुत सारे बच्चों के लिए खुशखबरी भी हो सकती है। तो पहले तो पहली अपडेट को डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको एकदम से रियल एजुकेशनल अपडेट्स मिलती हैं, एकदम से अच्छी अच्छी मोटिवेशनल वीडियोस आपको देखने को मिलती हैं, आपके सिलेबस की भी तैयारी की जाती है। तो फिर आप सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए। इस वीडियो को खत्म होने के बाद लाइक और शेयर जरूर करें। तो अपडेट नंबर वन क्या है गाइज, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के रिजल्ट के बारे में अगर बात करूं तो बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे आप देखते होंगे रिजल्ट आ जाएगा, कल आएगा, इस तारीख को आएगा, उस तारीख को आएगा, लेकिन अभी तक तो रिजल्ट आया नहीं है। लेकिन आपको बता दूं चौबीस या पच्चीस तारीख को क्लास ट्वेल्थ क्लास का अगर मैं बात करूं तो रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है। अकॉर्डिंग टू CBSE पैटर्न जो बहुत सारे सालों से चला हुआ आ रहा है, क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट पहले डिक्लेयर होगा, उसके बाद क्लास टेंथ का रिजल्ट डिक्लेयर होगा। लेट शायद इसलिए हुआ क्योंकि शायद मॉडरेशन पॉलिसी CBSE ने देने की कोशिश करी है इस बार के रिजल्ट के अंदर, ठीक है। अब उसके बाद बहुत सारे बच्चे कयास लगा रहे हैं कि टर्म टू का जो पेपर है वो कैंसिल हो सकता है। कुछ लोगों ने इसके लिए पिटीशन भी जाहिर करी है कि भैया पेपर को जो है वो कैंसिल कर दीजिए, लेकिन अगर ऐसा हुआ भी गाइस तो आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो आप तो यही सोचिए कि पेपर आपके हो तो ही अच्छा है। हालांकि CBSE ने अभी इसके ऊपर कुछ नहीं किया है और कुछ कहा भी नहीं है, और अभी तक उन्होंने अपना शेड्यूल भी जारी नहीं किया है, डेट शीट और जो भी चीज़ें वो इशू करती है। तो शायद उन्होंने ये तो ज़रूर कहा है कि पेपर अगर कंडीशन ठीक रहती है तो ही पेपर हम लोग कंडक्ट कराएंगे। I hope कि कंडीशन ठीक ही हो तब तक जब आपके पेपर होने का नंबर आएगा। अब बात करते हैं दूसरी बड़े अपडेट की, और वो खुशखबरी की फॉर्म में है गाइस। अगर आप हरियाणा के अंदर रहते हैं और स्कूल भी आपका हरियाणा में ही है तो ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी से आपके स्कूल री ओपन हो सकते हैं। जी हाँ, for classes ninth to twelfth, ninth, tenth, eleventh और ट्वेल्थ, कक्षा नौ से बारह तक के स्कूल्स को रीओपन करने का प्लान सरकार बना रही है, हरियाणा सरकार बना रही है बेसिकली। और thirty three percent of the rotation policy के तहत जो है ये स्कूल्स आपके ओपन किए जाएंगे। तो I hope कि ये अपडेट्स आपको पसंद आई होंगी, और पसंद आई है तो फिर सब्सक्राइब, मैंने आपको पहले बोला सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपकी तैयारियां भी होती हैं, यहाँ पर आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की भी तैयारियां होती हैं, यहाँ पर आपको मोटिवेशनल वर्ल्ड से जुड़ी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं और रियल वाली एजुकेशनल अपडेट्स मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। Thanks for watching our videos. If you like our videos then ask your friends also कि वो भी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.